26 वर्षों में 17,000 से अधिक डॉक्टर बना चुका Bihar एवं झारखंड के छात्रों के बीच विश्वसनीय संस्थान गोल।
देखिए, Bihar के प्रशासनिक अधिकारियों से न सिर्फ आम जनता परेशान है, बल्कि अब विधायक हो या सांसद, कोई भी जनप्रतिनिधि भी हो, वो भी अब Bihar के प्रशासनिक अधिकारियों के रवैये से परेशान हो चुका है। आपको बता दें कि जब आप किसी भी समस्या को लेकर अपने क्षेत्र के किसी एसपी, डीएसपी या किसी भी प्रशासनिक अधिकारी को फोन करिएगा तो एक बार को आप इसलिए भी इग्नोर हो जाइएगा क्योंकि आप आम नागरिक हैं, उन अधिकारियों के सामने आपकी कोई हैसियत नहीं है। लेकिन अगर Bihar का कोई सांसद, Bihar के कोई मंत्री, नेता अगर चाहें कि हम अपने पद का गरिमा रखते हुए, हम अपने पद की वैल्यू समझते हुए सामने बैठे अधिकारी को फोन लगाकर अपने क्षेत्र की समस्या बता दे, तो क्या मजाल है कि Bihar का कोई प्रशासनिक अधिकारी आपकी बात सुन ले। खैर ये बात हम सारे Bihar पैच खैर ये बात हम Bihar के सारे प्रशासनिक अधिकारियों के लिए नहीं कह रहे हैं, कुछ इसमें अपवाद में भी आते हैं। लेकिन हम आपको एक ऐसी खबर बताने वाले हैं, एक ऐसी घटना की जिक्र करने वाले हैं जिसको सुनने और देखने के बाद आपको भी ये लगेगा कि कहीं ना कहीं हम जो कह रहे हैं वो सही है कि अब Bihar के जो प्रशासनिक अधिकारी हैं, पुलिस अधिकारी हैं, वो Bihar के सांसद, मंत्री, नेताओं की भी बातों को वो तवज्जो नहीं दे रहे हैं और उनसे बात किए बिना सीधा फोन काट दे रहे हैं। दरअसल होता यह है कि केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान के जीजा जो हैं, जो जमुई से सांसद है अरुण भारती, वो जब एक केस के सिलसिले में रोहतास एसपी को फोन लगाते हैं तो एसपी ने बिना उनकी बात सुने फोन काट दिया और चिराग के सांसद जीजा जो हैं वो हैलो-हैलो करते रह गए। एसपी साहब ने तो भाई साहब फोन काट दिया। दरअसल दरिगांव थाना के बड़की करपुरा गांव में बीते इकतीस अगस्त को दिन दहाड़े लोजपा कार्यकर्ता सरोज पासवान की चाकू गोदकर हत्या कर दी गई थी। इस वारदात के बाद इलाके में सनसनी फैल गई थी। इस मामले में दो आरोपियों की गिरफ्तारी हो चुकी है, लेकिन मुख्य आरोपी अभी भी फरार है। चिराग पासवान के जीजा तथा जमुई के सांसद अरुण भारती सोमवार को सासाराम पहुंचते हैं। करपुरवा गांव पहुंचकर सांसद अरुण भारती ने मृतक पार्टी कार्यकर्ता के परिजनों से मुलाकात की और उन्हें मुख्य आरोपी को जल्द से जल्द गिरफ्तार करवाने का भरोसा भी दिलाया। इस दौरान मृतक कार्यकर्ता के पिता राजकेश्वर पासवान भावुक हो गए। ऐसे में सांसद ने परिजनों को ढाढ़स बंधाया। सांसद ने कहा कि पूरा परिवार यानी लोजपा परिवार जो है वो मृतक परिजन के साथ खड़ा है। उन्होंने पीड़ित परिवार के लोगों से कहा कि सरोज पासवान उनके परिवार के सदस्य थे, ऐसे में उनकी हत्या से पूरा संगठन मर्माहत है। वह अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान के शोक संदेश को लेकर यहां पहुंचते हैं। इस दौरान उन्होंने मौके से ही एसपी को फोन लगा दिया। एसपी ने फोन तो उठाया और जैसे ही सांसद ने सरोज पासवान की हत्या का जिक्र किया, इतना सुनते ही एसपी ने फोन काट दिया।
अरुण भारती फोन पर गुजारिश करते रहें, लेकिन फोन तो कट चुका था और अरुण भारती हैलो-हैलो करते रह जाते हैं, लेकिन सामने बैठे एसपी साहब अरुण भारती की बात सुनने को तैयार भी नहीं होते हैं। अब आप समझिए कि अगर उस पूरी घटना को लेकर अरुण भारती ने अपनी तरफ से पहल की, अरुण भारती को लगा कि शायद हम सांसद हैं, वो भी chiragpaswan के, तो अगर हम उनको फोन करेंगे, हम एसपी साहब को अपनी तरफ से फोन करके अपनी प्रॉब्लम बताएंगे, क्षेत्र की लोगों की समस्या की बातें रखेंगे तो शायद तवज्जो दी जाएगी, मेरी बात को सुना जाएगा। लेकिन होता इसके ठीक उल्टा है। अरुण भारती का नाम सुनते ही जो एसपी साहब होते हैं वो फोन काट देते हैं। अरुण भारती बेचारे हैलो-हैलो करते रह जाते हैं। उसके बाद जब वो स्क्रीन पर देखते हैं तो उनको पता चलता है कि फोन तो कट चुका है। अब आप इस खबर को समझिएगा, देखिएगा, सुनिएगा तो आपको क्या लगेगा? आपको भी वही लगेगा जो हमको लग रहा है कि Bihar के जितने भी बड़े-बड़े अधिकारी हैं, प्रशासनिक अधिकारी हैं, वो आम जनता की बातों को तो दूर, जो भी जनप्रतिनिधि हैं, चाहे वो मुखिया हो, वार्ड सदस्य हो या फिर कोई नेता है, कोई मंत्री है, कोई विधायक है, उसकी बात भी सुनना अब Bihar के प्रशासनिक अधिकारी पसंद नहीं कर रहे हैं। बाकी आप इस पर क्या कहिएगा, अपनी राय बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। आप देख रहे थे Sach Talks और मैं थी आपके साथ डॉली पांडे। धन्यवाद।